Hello नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जितने भी छात्र छात्राएं 2024 में मैट्रिक के एग्जाम दिए हुए हैं उन लोगों के मन में यह विचार चलता होगा कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका रिजल्ट बहुत ही जल्द आने वाला है। जिस तारीख को, जिस डेट को मैं बताऊंगा, सब कुछ आपका एडमिशन किस प्रकार होगा और क्या क्या करना पड़ेगा, आपका एडमिशन ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, कितना पेमेंट कटेगा, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं और किस प्रकार आप एडमिशन कराएंगे और कितने कॉलेज को आप चुन सकते हैं अपनी 11th में एडमिशन कराने के लिए, ये भी सब डिटेल क्लियर करने वाला हूं। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पे बने रहे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बता देने वाला हूं दोस्तों कि आपके जो मन में अब विचार चल रहा है कि आपका रिजल्ट कब आएगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे एक नोटिस जारी किया गया है जो कि शिक्षा विभाग की तरफ से आया हुआ है। शिक्षा विभाग पटना माध्यमिक शिक्षा निदेशालय अधिसूचना यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आया हुआ है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे साफ साफ आप लोग पढ़ सकते हैं, आप लोग पढ़ लीजिए कि 11वीं में नामांकन हेतु विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा संचालित ऑनलाइन, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं OFSS portal के से संबंधित, यानी समझिए कि जो ऑनलाइन आपका एडमिशन होगा और वो भी OFSS के माध्यम से होगा। दोस्तों आपका रिजल्ट कब आएगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप लोग देखते हैं फर्स्ट नंबर पे दिया हुआ है कि 10वीं मैट्रिक परीक्षा का परीक्षा फल प्रकाशित किया जाएगा 10 अप्रैल 2024 तक आ जाएगा दोस्तों, 100% आ जाएगा। मैं आपको बता दूं OFSS को पोर्टल को कब खोला जाएगा, तो 11 अप्रैल 10 तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, 11 को आपका पोर्टल खोल दिया जाएगा। और जब आपका पोर्टल खुल जाएगा दोस्तों तो उसमें आप आवेदन करेंगे और कॉलेज को चूज करेंगे। 10 कॉलेज चूज करने का ऑप्शन आएगा, लेकिन दोस्तों कम से कम आपको 3 कॉलेज चूज करने पड़ेंगे। उसके बाद मैं आपको बता दूं कॉलेज चूज करने का ऑनलाइन एप्लीकेशन देने का दोस्तों डेट रहेगा 11 से लेकर के 25 के बीच में आपको कर लेना है। उसके बाद मैं आपको बता दूं 8 मई तक आपका कॉलेज का लिस्ट आ जाएगा कि किस कॉलेज में आपका सिलेक्शन हुआ है। जिस कॉलेज में फर्स्ट लिस्ट आएगा दोस्तों, फर्स्ट राउंड में कॉलेज आवंटन होगा, विद्यालय आवंटन होगा। दोस्तों उसमें यह बता दिया जाएगा कि आप अपना एडमिशन इस कॉलेज में करा लीजिए, यानी जिस कॉलेज को आप चुने होंगे उस कॉलेज में दिया जाएगा। अगर आपका उसमें फर्स्ट लिस्ट में आपका नाम नहीं आता है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद फिर दूसरा राउंड दोस्तों आएगा नामांकन करने के लिए, तो मैं आपको बता दूं 8 मई तक यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ नामांकन शुरू होगा। स्कूल तो आपको आवंटन कर दिए जाएंगे 8 मई तक, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों नामांकन प्रारंभ 8 मई को ही शुरू हो जाएगा और यहाँ पे नामांकन बंद होगा 15 मई तक, यानी 7 दिन तक आपको समय दिया जाएगा। फर्स्ट राउंड जब आएगा तो 7 दिन तक आपको समय दिया जाएगा कि हाँ आप एडमिशन अपना करवा लीजिए। इसके बाद मैं आपको बता देने वाला हूं दोस्तों, इसके बाद आप लोग समझ लीजिए कि आप लोग को एडमिशन करा लेना होगा। दोस्तों यहाँ पे एक बात और समझ लीजिए, यहाँ पे साफ साफ लिखा है कक्षा 11वीं का वर्ग संचालन प्रारंभ होगा 16 मई से। 16 मई से आपका 11वीं का वर्ग शुरू हो जाएगा, यानी क्लास कराना शुरू हो जाएगा। वहाँ पे आपको फिर सेकेंड लिस्ट आएगा। सेकेंड लिस्ट आपका विद्यालय आवंटन होगा, कॉलेज आवंटन होगा दोस्तों 30 जून को। आप यहाँ पे देख सकते हैं 30 जून को आपको कॉलेज आवंटन आप अपना एडमिशन करा सकते हैं। मैं आपको बता दूं फिर तीसरा लिस्ट भी जारी किया जाएगा कि आप 15 जुलाई तक अपना एडमिशन करा लीजिए। लेकिन दोस्तों इसमें भी अगर आपका नाम नहीं आता है तो घबराने वाली भी कोई बात नहीं है। अगर कोई कॉलेज उठाता है तो भी सही है, नहीं उठाता है तो भी सही है। उसके बाद यहाँ पे 10 नंबर पे आप लोग देख सकते हैं स्पोर्ट एडमिशन। यहाँ पे आपकी एडमिशन स्पोर्ट एडमिशन की जाएगी कौन सी दोस्तों, तो 31 मई तक, 31 जुलाई तक, 31 जुलाई तक आप अपना एडमिशन करा लीजिएगा और आपका एडमिशन दोस्तों उसके बाद बंद हो जाएगा। उसके बाद आप चाह कर भी एडमिशन नहीं करा पाएंगे। मैं आपको बता दूं कि इस बात का ख्याल रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे आप लोग साफ साफ पढ़ सकते हैं कि क्या नोटिफिकेशन आया हुआ है। डिग्री महाविद्यालय में इंटरमीडिएट शिक्षा को अलग करने का आलोक चिन्हित डिग्री महाविद्यालय में OFSS portal को हटाने की कार्रवाई बिहार विद्यालय परीक्षा समिति सुनिश्चित करेगी। यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों कि आपका एडमिशन का प्रक्रिया इस प्रकार रहेगा। आपके दोस्तों रिजल्ट कब तक आएंगे, साथ ही साथ कौन से वेबसाइट से आपको एडमिशन कराना होगा, सब कुछ मैं बता दिया हूं। तो अगर आप भी चाहते हैं ऑनलाइन एडमिशन कराने के लिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।